तो यह हैं मेरी स्लेफर जो मुझे चंदीगड जारी इसकी रेट क्या है तो यह बढ़िया कलब लबती है तो असलाम अलेकूं गाईज वेलकम बैक तो मैं यूटूब चनल तो होग करता हूं आप सब ठीक होंगे अच्छे से होंगे तो आज को लागम स्टार्ट करते हैं चंदीगड तक तो बाइरोड ही जाने वाला हूं तो आगे जो भी होगा ना मैं आपके साथ हो शेयर करूंगे क्यूंकि चंदीगड में मुझे एक इंपोर्टेंट काम है उसके लिए में जा रहा हूं तो आप निक्स्ट विलाग में या अगर ये विलाग छोटा ही हो गय तो आज का व्लाग समगी से स्टार्ट करते हैं तो अभी हमें जाना है खिलाल बानी हलता के ट्रेन में उसके बाद फिर गाड़ी में चुमो तक और उसके बाद वर सिलिपर में हम जाएंगे चल्दीगड तो आप लाग के साथ बने रहे जो भी रास्ते में होगा तो मैं आ तो फ्रेंट्स हम पोहन चुके हैं रेलिव स्टेशन बानी हल तो अभी यहां से हमें और गाड़ी लेने पड़ेगी यो हमें जुमो में ड्रॉप करेगे तो आप लाग के साथ बने रहे आगे बहुत मज़ा है तो हम पहुंच चुके हैं मेंन मार्केट बानी हल में तो यहां से आप देख सकते हूं कुदी कितना जाम है पूरा एक गंटा लग गया हमें इस जाम में जोहर की निमाज अदा की जो मेरे पीछे माजज़ शरीफ है बहुत ही अक्षा माज़ज़ शरीफ है यहां पे तो हमने यहां पे निमाज अदा की तो इसके बाद हमारा सफर आगे करेंगे क्योंकि हमें पहले पहुंचना है जुमू तो वहां पर हम मिलेंगे इंशालला आफिलाग के सब बने रहें तो फाइनल फ्रेंड्स में पहुंच चुका हूँ जुमो तो यहां पर हमारा एक बंदा है वो जी एमसी में पढ़ता है तो इसे के पास फिलाल हम रुके हैं तो यह उसका रोम है जहां पर मैं भी हूँ तो इसके बाद मेरी गाड़ी नाव बजे है चंदीगड के लिए तो अभी इफ्तियार का टायम है तो फिलाल इफ्तार करते हैं उसके बाद मिलते हैं तो हमारी जवाई ने यहां पर इफ्तार और खाने का बहुत अच्छा इंतिजाम किया है माशालला तो गाइस हम पहुंच चुके हैं जुमो बस स्टैन में तो यहां से हमारी गाड़ी निकल आप अभी जवाद में तो यह एक बाई है मेरा तो रमीज भाई है यह भी हमारी सासिल्दागर से आया है तो अभी हम एक्सपोलोर करें कि जुमो का ओल्ड बस स्टैन्ट तो आपको यह जो पुराना बस स्टैन्ट है जुमो का यह एक्सपोलोर गाएंगे जुमो का ओल्ड बस स्टैन्ट में यह पाउच लिया अपने के लिए तो आप प्रमेट में जुरूर बताना कैसा है अधर्वाइस तो में चेंज भी कर सकता है तो बाई यह आपने लिए कुछ रुमाल बेग रहा है कौन से वाली लेनी है अब को यह बैग वाली हां बडिया पह्ता है है इसकी रेट के यह हैं तो यह बहुती बढ़िया का लग लगती हैं तो यह है मेरी स्लेफर जो जो मू से चिंदी गड़ जारी तो अब मेरा कैबन देख सकते हूं और एक बंदा है हम पर मेरे सास हेरिंग में है तो यह है तो वह रही हमारे बंदे जो मेरे साथ आए कि खानी के लिए यहां पर रुकिये हैं तो आगे वह बास देख रहो इसमें हमाई थे यहां पर तो यह हमारी बास है तो आज दूसरा दिन है मैं पहुंच चुका हूं चंदिंगर तो रात के साड़े तीन में यहां पर पहुंच चुका हूं तो देख आपको यह वीडियो पसंदाया होगा तो अर्ली वीडियो में हम जोईनी हैं पर कुछ जगह ऐसे हैं जो हमें एक्स्पलोड करने की कोशि झाल